मेरे प्यारे बदारतियों मैं दिलप्री सिंग वकेशनल टीचर बतौर कम करदा हां अथे जीजीएस पक्का कलां स्कूल देविच पढ़ांदा हां अज मैं थ्वाड़े ली कले के आएं बहुती बदिया अथे अंट्रस्टिंग टॉपिक जिस दा नाम है पलस्तर आओ इस वारे अपा संखेब रूबिच जानकरी हासल गरिए इट्टा अथे पत्थर दीच नई दी दिवार दी सता नू साप, सम्तल अथे इको जही बनाओं ले जो पदार्थ दे रूप विच मसाले नू दिवार ते लगाया जान्दा है उसनू पलस्तर केंदेयान पलस्तर दे विच तेनप दार्थ वरतेयान देयान जे में सीमेंट, ब्रेती अते पानी इन्ना तिन्ना पदार्थ अनू मलाके जो मसाला वान्दा है उसनू अपां दिवार ते चमकाउने हां ते जिसनू पलस्तर केया जान्दा है आँ देखो तस्वीर दे विच एक इट्टा दी चनाई कीती हुई है जो के कब्बे पासे साफ दिख रहा है आते दूसरे सज्जे पासे एक मसाले नू दिवार दे उपर कारीगर्द बिद्दा हेल्प आफ टूल्स लगाया है इसनू ही पलस्तर केया जान्दा है पलस्तर दा महत्व पलस्तर दे विटा कई महत्व हुँदे हन आउ अपमस बरे जानकरी हासल करिए दिवार दी सता नू साफ सुतरी अते सम्तल बनोना दिवार नू टकाउपन बनोना जिसकार के दिवार दी कई साला तक लाइफ वजन्दी है जिनना ही दिवार टकावपन होगी उनना ही ज़्यादा उदी लाइफ होगेगी पलस्तर नाल सतानू मौसमी प्रवाबबा तो भी बिचाया जा सकते हैं जिमे के दारन देव जो बर्खा जिस करके दिवार दी लाइफ वजन दी है जे आपां पलस्तर ना करिये ता दिवार दे उपर कई प्रवाब पहंदे हाना उनना मिचो एक में कारन है मौसमी प्रवाब एप पलस्तर कोई भी माड़ी कारीगरी अते कार्ज कुछलतानू लुकोणली भी मदद करदा है कोई भी कारिगर कई बार कई गल्तियां हो जान दियान चनाई करते समय ता उन्ना नू प्लास्तर लुका लेंदा है अते जोडा नू बिल्कुल ही साफ सुदरे नजरों दियान दिवार नू होर बक की सुदरता भी परतान होंदा है जिमे के रांगरोवन कली जोके आपा प्लास्तर होन तो बाद ही कार सागते हैं अते इस नाल सता बिल्कुल ही साफ सुदरी अते बहुत ही सोनी नजरों दिया जोके देखन वेच भी बहुँ बढ़िया लग दिया अगे आओ अपा पढ़िये प्लास्तर दियां किस्मा प्लास्तर दियां आम तो ते तेन ही किस्मा बढ़ती है जादियां पहली किस्म है सीमेंट प्लास्तर दूसरी चूना प्लास्तर आते तीसरी मिटी प्लास्तर सीमेंट प्लस्तर जिस मसाले विच सीमेंट दी वर्तो एक जोड मतलब वाइंडिंग पदार्त दे रूप बिच वर्ता जानदा है उसनु सीमेंट प्लस्तर क्या जानदा है जिस मसाले दानपाथ एक नपाथ तन तो एक नपाथ छे दे विच कार होंदा है जिस विच को बोल दे विच सीमेंट ब्रेती अथे पाणी दा पदार्त वर्ते जानदे आन उसनु सीमेंट प्लस्तर क्या जानदा है इस विच मसाले दानपाथ एक नपाथ तन एक नपाथ चार एक नपाथ पांच जा एक नपाथ छे इनना विचो कोई भी नपाथ आपा लोड मताबक ले साकते है एक दा मतलब होंदा है कि एक सीमेंट बैग मगर तन सीमेंट ब्रेती दे लगाए जानगे आओ सीमेंड प्लास्तर लही केड़े केड़े कदमां दी पालणा करनी चाहें दी है सब तो पहला कदम है प्लास्तर दी सतानों त्यार करना दूसरा कदम प्लास्तर लही जविन्नी पदर दा कम तीसरा कदम प्लास्तर दी पहली तया लगवानी चौथा कदम प्लास्टर दी दूसरी तया लगवानी अते सब तो लास्ट विच्वंदा है प्लास्टर दी तराई करनी आओ अपा पहला प्लास्टर दी सता नो त्यार करना इस वारे जानकरी हासिल करिए सब तो पहला जो दो इट्टा दीच नाई जा पत्थरा दीच नाई जो भी आपा जिस्ते प्लस्तर करना है उस दिवार दे जोडानों खुर्दरा करना चाहिंदा है खुर्दरा करना प्लस्तर नी जो कोल बनाया है उप अपनी पकड मिजबूत करेगा क्योंकि पलास्तर हमेशा खड़ में ही जगा देविच जान लेट में दिशा विच हुन्दा है ता उसली पकड होना बहुत मजबूत है जो के खुर्दरा होवेगा ता ही उसली पकड मजबूत होवेगी द्वार दी सता आते जोडा नू जाली आले बोर्षनाल चंगी तरा साफ कर लेना चाहिदा है द्वार दी सता ते कोई भी तेल जां गरीस बिल्कुल नहीं होना चाहिदा क्योंकि अगर सता देव पर कोई भी ओईल जा ग्रीस होवेगा ता पकड मजबूत नहीं होएगी अते मसाला है वो नीचे डिक पएगा जे कर आपा प्राणी दिवार नू प्लास्तर करना होवे ता मसाले दे जोडा नू कटो काट 12 mm दी डगाई रखनी चाहिन दी है शे काटे पहला दिवार दी बिलकुल चंगी दराना तरही करनी चाहिन दी है ता जो दिवार दे विच एक गिलपन जा सलाव बन जाए जिस नाल प्लास्तर दी पकड मजबूत असानी नाल हो जानती है ता एस ही अपना पहला कदम प्लास्तर ती सता नू त्यार करना तूसरा कदम है प्लास्तर ली जमीनी काम मतलब लेवल करना ता लेवलिंग बहुत जुरूरी है बिल्कुल एकुरेसी अथे बिल्कुल सही टांगनाल प्लास्तर कारने कुछ चुरूरी गल्ला दा त्यान रखना चाहिए जो के इस अपा होदे बारे इस बार स्लाइड दे विच जानागी इकको जी प्लास्तर दी मटाई ली साब तो पहला दिवार दे बिंदू नू फिक्स करना चाहिए बिंदू मतलब डॉट्स डॉट्स दा मतलब प्लास्तर दी मटाई पंदरा एमम तक होवेगी आते वाद विच दास एमम दा प्लास्तर दी मटाई रह जावेगी आप तोरते अपने जो कारिगर हो देने वो हमेशा ही अंदाजे नाल प्लास्तर दे को ओलनू दिवार उते चिपकाऊ दे हान उसनों बाद देविच अजार नाल टूल्स नाल सेट करके एक प्लास्टर दा कम करते हैं पर जे तुसी बिलकुल ही एक्कुरेसी वाला कम करना है ता द्वार दे उपर डॉट्स लगाने बहुत जरूरी ने बिंदू पॉइंट बहुत लगाने हैं ते उन्हादी थिकनस सुन दी है जो के 15 mm रखी जांदी है ता 15 mm दे का पां एक दिवार दे उपर जो कोल बनाया है उसना 15 mm तक उसना लेप लगवावांगी ते वास्दे विच उसनों उजार दी मादत नाल उसनों मटाई नू होली होली कट करके 10 mm तक जो के अपना प्लास्टर दा निश्चत उन्द आगा तो उन्हीं अपां मटाई करांगी विंदू नू पहला लगाना किस तरह है और उस वरे जान देयां बिंदू नू पहला लेट में दिसा विच लगांगी फिर खड़ में दिसा विच ति उन्ना दी दूरी दो मिट्र होवेगी लगबग लगबग शे साढ़े शे जिसनों अपां लाटू भी कहा जाना है उस ती मदत नाल पिलकुल ही खड़मी दिशा दे विच बिंदू नू लगा मांगी अधे इस तो बाद इनना बिंदू आदे विच कार जो के आपां मसाला चपकाया है उसनों एक खड़मी पटी जिसनों स्गरीड कहा जाना है उस आपने तीसरा कदम है प्लस्तर दी पहली तया लगाँने इटाशी चनाई लिए पहली तया दी मठाई 12 mm रखनी चाहिए है येकर कंक्रीट दी चनाई किती जावे तां प्लस्तर दी मठाई 9 mm तो लेके 15 mm दे विचकार होनी चाहिए है स्टूडेंट्स जुदों भी अपा प्लस्तर कर देया ता उस देविच अपा पहला तै वई तै प्लस्तर कर देया ता पहली तै अपनी बारायमम्दी होवेगी तूसरी तै अपा बाद विच लगा मागी पहली तै ले सीमंट अथे ब्रेती दान पाद एकन पाद तैन तो लेके एकन पाद शे देविच कार होवेगा अपा पहला जो उस दी प्रवाशा सी उस दे विच भी पढ़ा सी भी सीमेंट प्लस्तर दा अनपाथ एक अनपाथ तैनन तो लेके एक अनपाथ शे दे विच कार होगेगा ताहूं देखो अपा पहली तै दे विच अनपाथ एक अनपाथ तैनन भी ले सकते हैं एकनपाद चार भी ले सकते हैं अधे एकनपाद पांच जा एकनपाद शे दी भी बढ़तो कर सकते हैं पर दूसरी तैय दे विच इस दानपाद लग होएगा मसाले दे कोल नूं दिवार ते लगाऊं तो बाद आपां एक फटी ना लेवल करांगे जो सता ते फिर भी कुछ खाली था रह जान्दी ए उसनू आपा करन्टी दी मादतनाल फिल करांगे मतलब उस दे पिच अपा कोल नू जो मिसाले दा कोल आय है उसनू आपा करetrical्टी दी मादतनाल उसने विच पर आंगे प्लास्तर ती सता नू लेवल कर लऄ एक लगकड़ दे गरमालने अटे गाजधा इस्चमाल करना चाहे न है लगकड़ दा गरमाला ती जो सता हों दियाँ बिल्कुल ही समतल हों दियाँ अचे उस दे नाल बिल्कुल भी अपनी सीमेंट पकड नहीं बनो दा आते गजदा भी बिल्कुल ही सेम साइज नहीं हुंदा बट उस दा परपस बिल्कुल सेम हुंदा है जो तो अपना पहली तया लगवा दने हैं उसनों कुछ समेली अपनों थोड़ा जा टाइम देना चाहिएदा है ता जो ओ सीमेंट है जो कोल है अपना ओ सेट हो जावे पट एक गल्दा त्यां रखना है कि ज्यादा टाइम नहीं लगाना ता कि जो सुक जावे तो जो प्लस्तर हो बिल्कुल जम जावे ता जो अपनी दूसरी तय लगवा मांगी ता उस दे विच आपनों प्रॉलम क्रीट्स होएगी अते प्लस्तर उस दे विच अपनी पकड मुझबूत बिल्कुल नहीं कर सकी है इसलिए एक स्क्रैस टूल होंदा है जिस दे विच इस पर कारनाल उस दी शेप होंदी है कि ज सिर्फ इसलिए ही किता जानदा है ता कि जो दूजी तय लगवा में दे विच असानी हो सकी ता यह जुरूर तया रखना है कि प्लस्तर दी पहली तय लगवा में तो बाद उसनों थोड़े समेली जुरूर सेट होंदेना चाहिंदा है बड़ जादा नहीं इस गल्दा विल दूसरी तय दी मटाई बिलकुल ही बहुत ही लाइट रखी जानदी है उस दी मटाई बिलकुल दो तो लेके 10 mm दे विचकार होंदी है और मैं थोनूँ पहले ही क्या सी बद्राथियों के पहली तय लए अते दूसरी तय लए सीमेंट ब्रेत्ति दानपात अलग होएगा दूसरी तय लगां तो पहला हल्का जांबलकुल हल्का जादा नहीं गिल्ला कर लेना चाहिए क्योंकि आप जो पहली तया लगाई सी तो सीमेंट दा जड़ो टाइम होना मसाले दा जो कि आपा ओपी सी मेर्थी वर्तों कर देयां और रिप्रोटलेंट सीमेंट उस दा सिटिंग टाइम 30 मिन तक होना है तो 30 मिन तो बाद सेट हो जाना है होना शुरू हो यंदा गया तो जो भी अपनों सामें दर्मान समा एक्सपैंड हो गया है तो उस देवेच थोड़ा जा जो मसाला है वो ड्राई होना शुरू हो यंदा है तो इसलिए आपा ड्राई ना हो सके ज़्यादा थोड़ा यसनूं गिला करकी फेर ही दूसरी तया लगाउन तो बाद लकड़े गर्माले ना जिमें के आपा पहले तया लगाउन तो बाद लेवल किता सो उसे ही सेम तरीके ना इसनूं लेवल करांगी अधे बिलकुल एकोजी तया बनाओ लिए एक लोहे दा गर्माले दा इस्तमाल करांगी बिटा होने एक लगकड़ दा गर्माला है अते इक लोहे दा गर्माला है इना दे विच की फरक है इना दा साइस बिलकुल सीम होंदा है कोई ज़्यादा फरक नहीं होंदा बट इना दा वेट अथे थिकनस जो होंदी है थलडे पाड़ दी ओ बहुत ही ज़्यादा इना विछ फर्क होंदा है जो लकड़ गर्माला होंदा है उस दा बेट ज़्यादा होंदा है अथे जो लोहे दा गर्माला है उस दा बेट बिलकुल हलका होंदा है ते उस दे थिकनस भी लकड़ दे गर्माले नालो बहुत ही ज़्यादा प्रीक होंदी है लकड़ गर्माले दा जदो अपा इस्तमाल कर देया ता अपाँ दास एमम बारा एमम जो भी अपाँ पहले तैल लगवाओने उस दे पहले फस्ट काफी ज़्यादा कोल होंदा गाँ ता उस दी प्लास्तर दी मुटाई ज़्यादा होंदी है ता इहूं आपाँ एक हैवी गर गर्माले दा इस्तमाल पिलकोल ही पिलकोल ही साफ सामतल और जो कि आपा कैसा है एक आखरी स्टेप पूंदा है सामतल इस तो बाद आपा सामतल ज़्यादा नहीं कर सकते तो लोहे दे गर्माले ना ली उसनों एक अंतम रूप दिता जान दा है कौकि उस दी ठीकनस बहुत ब्रीक हुंदी आगी कूंकि आपा पहले तायनों बिल्कुल ही आपा लेवल कर चुके हुने हैं ता सिर्फ थोड़ी जी फ्निशिंग चाहिए हुन्दी है तो फ्निशिंग दे ले ही आपा एक लोहे देगर माले दा इस्तमाल कर दे हैं प्लेस्तर नुमेशा उपर तों यह ठावल करना चाहिए जोड़ों आप एक दवार आप इस नायित बाद प्लेस्तर कर दे देने, एक ता प्लास्तर ही इजी होएगा, एक जो भी प्लास्तर उपर होई जाऊगा, जो उपर ले साइड ते आपका करांगी, तो उस दे उपर इस तो बाद अपा उनु रेश्ट देनली टाइम देते आंदा, तो बिलकुल ही सेट फ्री हुगा, ता अपा होली होली टैव प्लास्तर करना शुरू करता है, एक प्लास्तर जदो भी करना है वेटा, ता निच्चे जरूर कुछ ना कुछ विशाके रखना है, चाहे तो उसी नॉर्मली गट्टा जा बोरी, जा कोई भी चादर, जो भी अवेलवल है, उसनु ता जो जो प्लास्तर गिरदा है, वो नि भी चेपकदा नहीं होंदा, ता कुछ पार्ट होदा निच्चे डिक पेंदा है, तो जो आपना बाद विच्चो वर्त सकते हैं, आते एक कोई पीड़ वेच करन दी, कोशिश करनी चाहें दी है, ता जो कोई भी लाइन दी मार्किंग ना होवे दिवार दी, इसता मतलब है नहीं होदा है, जो आपना पलास्टर करनेड़ नहीं होंदी होना चिर अपना पलास्टर करनाँ नहीं हटना, जो कर आपना फानाट पलास्टर शक्री आतो मैं पlairस्टर करना हlor वेच्चों के तो wireless. 10घंज दवार 5च और फूट तक घल्ख कर सब्सक्राइब ता उसके कार सब्सक्राइब तो अपनानाम्तार्ते में देख दीयाँ कि उस्थे वेच एक लाइन नजर होंदी्येए कि दोना में वेच्छ फर्क नजरा रहा होंदा ऑगा तो इसे करके होंदा है कौ逝ए को कि आप उसनों टाइम दे देंfeld होंदा कौ्कि उपरला जड़ा सिमेंट है तो सेट हो चुक्या नबूरा गूंटे unterwegs कर दें है तो उसके एक या रह जाना दिया तो जो के ड्राइव हों दी वजा करके सीमेंट सेट हों दी वजा करके उसने नाल जो अपन नमा प्लास्तर दा को उर्चम कोने आँ ता उसे दनालों लेवल बिल्कुल नहीं हुंदा तो एक गल्दा जुरूर त्यान रखना भी जदों भी प्लास्तर करना एक तोड़े कोल टाइम होना चाहिए यह नहीं है भी तुसी वान आर पे आए तो तुसी ए सोचों कि इस जगह ते मैं प्लास्तर करवाद हमां बिल्कुल नहीं प्लास्तर करवाना उस दा श्पेशल डे अपे सुब़ा तो करवाने आता है शाम तक प्लास्तर दा ही कम करवाना चाहिए था जो एक शूटिं-शूटिं-गल्ण जो के सुन्दर ता दे विच रकावट वान सकतिया न है तुस गल्दा त्यान रखना चाहिए इस तो बाद आ जानदा है जो तो अपने प्लस्तर हो गया लैबलिंग होगी इस तो बाद अपान लोहे दे गरवाले नाल उसनों बिलकुल अंतम रूप देता तो इस तो बाद उसनों कई दिना तक मतल अगले दिन तो उस दी त्राई करनी चाहिए ते कटो कट साथ देने इस साफ सुद्रा ते जिन्ना हो सकी अपना जल स्प्लाई जो अपने वाडर वक्सता होंदा है वही बरतन दी कोशिश होनी चाहिए पानी देवेचे शोरा पन नहीं होना चाहिए यह गल्दा बहुत त्यान रखना है जेकर पानी देवेचे ज्यादा शोरा होवेगा ता अपन स्मेंट प्लास्टर देविच जो डांपिंग प्रूफ दे कुश मेटीरियल होन दे वाटर अपने अलफैरंस से होन तो बचाऊं ली तो नहीं दा बहुत अस्तमाल करना पहुआ जिस दे नाल पानी शोरा होन दी वजाकार दिवार दा कलर है जो के वाइट कलर नजर है ताही इस तो उपर दराई दे इस्टमाल करना चाहिए तनवाद बेटा में वासा है तो नो आज़ता टॉपिक बहुत बदिया लगा होएगा ते इस दे विच जो भी तो नो जानकारी मिले होगी ते इसनो तुसी गहां जाके अपने लाइफ अपनी केरियर दे विच इस बदियर दे के डाईए तनवाद परताना के